पुष्पा, पुष्पा राज, मैं झुकेगा नहीं साला।
हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके और हमारे चैनल Collection Tag में। आज हम बात करेंगे इंडिया की सबसे बड़ी फिल्मों के बारे में, जिसमें साउथ के सुपरस्टार सूर्या की फिल्म jay bheem, अल्लू अर्जुन की फिल्म पुष्पा, सलमान खान की फिल्म antim, करण देओल की फिल्म velle, अहान शेट्टी की फिल्म tadap, ranveer singh की फिल्म 83 और akshay kumar की फिल्म Atrangi Re शामिल है। और आपको बताएंगे इन आठों फिल्मों का अभी तक का टोटल ओटीटी कलेक्शन और box office collection कितना रहा, कौन सी फिल्म ने मारी ओटीटी प्लेटफॉर्म पर बाजी और कौन बना box office का सबसे बड़ा सुपरस्टार। तो दोस्तों इन सभी के ऑफिशियल box office collection जानने से पहले अगर आपने हमारे चैनल Collection Tag को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब का बेल आइकॉन प्रेस कर दे, जिससे आपको लेटेस्ट bollywood news के box office collection की रिपोर्ट मिलती रहेगी सबसे पहले। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं साउथ के सुपरस्टार सूर्या की फिल्म jay bheem के बारे में। आपको बता दें jay bheem फिल्म में आपको सूर्या के साथ और भी कई मल्टी स्टार कास्ट नजर आए थे। वहीं फिल्म का बजट था 10 करोड़ रुपए, लेकिन फिल्म की स्टोरी रियल स्टोरी पर बेस्ड होने की वजह से इस फिल्म को पब्लिक और क्रिटिक्स ने काफी ज्यादा पसंद किया और खास करके आदिवासी लोगों ने इस फिल्म को 5 में से 5 स्टार रिव्यू दिया, जिसकी बदौलत इस फिल्म का पहले दिन का ओटीटी कलेक्शन काफी जबरदस्त रहा। और फिल्म ने अपने पहले दिन 12 करोड़ 20 लाख रुपए से भी ज्यादा की ओपनिंग की। इसी के साथ इस फिल्म को अभी तक ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज हुए लगभग 60 दिन से ज्यादा हो चुके हैं और रिपोर्ट्स के मुताबिक इस फिल्म का 60 दिनों का टोटल ओटीटी कलेक्शन 215 करोड़ 40 लाख रुपए से ज्यादा रहा। वहीं अगर इस फिल्म से सलमान खान की फिल्म antim का कंपेयर करें तो antim फिल्म में आपको सलमान खान के साथ आयुष शर्मा लीड रोल में दिखाई दिए थे। वहीं इस फिल्म का बजट था 40 करोड़ रुपए, लेकिन इस फिल्म की भी स्टोरी पब्लिक को ठीक ठाक लगी और फिल्म को पब्लिक और क्रिटिक्स ने लगभग 4 स्टार रिव्यू दिया, जिस वजह से फिल्म का वर्ड ऑफ माउथ ठीक ठाक रहा। लेकिन इसके बावजूद यह फिल्म अपने पहले दिन box office पर सिर्फ 5 करोड़ 3 लाख रुपए की ओपनिंग करने में कामयाब रही, जिस वजह से यह फिल्म सलमान खान की पिछली 10 फिल्मों में से सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बनी। इसी के साथ फिल्म के दूसरे और तीसरे दिन के कलेक्शन में भी कुछ खास ग्रोथ देखने को नहीं मिली। इसी के साथ इस फिल्म को अभी तक box office पर रिलीज हुए 36 दिन हो चुके हैं और रिपोर्ट के मुताबिक antim फिल्म का 36 दिनों का total Indian box office collection 40 crore 55 lakh रुपए से ज्यादा रहा। लेकिन यह film world wide box office पर अपने बजट से लगभग 1.5 गुना ज्यादा कमाई करते हुए 60 करोड़ 2 लाख रुपए का आंकड़ा पार करने में कामयाब रही। लेकिन अब बात कर लेते हैं इस एपिसोड की तीसरी फिल्म tadap के बारे में। आपको बता दें tadap फिल्म में आपको सुनील शेट्टी के बेटे अहान शेट्टी और तारा सुतारिया लीड रोल में दिखाई दिए थे। वहीं इस फिल्म का बजट था 20 करोड़ रुपए, लेकिन इस फिल्म को इंडियन box office पर काफी अच्छी स्क्रीन मिली और काफी अच्छी स्टोरी होने की वजह से इस फिल्म को पब्लिक ने 4 स्टार रिव्यू दिया, जिस वजह से फिल्म के कलेक्शन में काफी अच्छी पकड़ देखने को मिली। और अहान शेट्टी की पहली डेब्यू फिल्म होने के बावजूद इस फिल्म ने अपने पहले दिन 4 करोड़ 5 लाख रुपए से भी ज्यादा की ओपनिंग की। इसी के साथ इस फिल्म का पहले हफ्ते का कलेक्शन भी ठीक ठाक रहा और फिल्म ने अपने पहले हफ्ते अपने बजट को रिकवर करते हुए 21 करोड़ 1 लाख रुपए कमाए। लेकिन फिल्म को अभी तक box office पर रिलीज हुए लगभग 31 दिन से ज्यादा हो चुके हैं और रिपोर्ट्स के मुताबिक अहान शेट्टी की फिल्म tadap का 31 दिनों का total Indian box office collection 27 crore 11 lakh रुपए से ज्यादा रहा। लेकिन अगर इस फिल्म से सनी देओल के बेटे करण देओल की फिल्म का velle का कंपेयर करें तो velle फिल्म काफी कॉमेडी से भरपूर थी। वहीं इस फिल्म का बजट था 10 करोड़ रुपए, लेकिन इस फिल्म की भी कॉमेडी स्टोरी पब्लिक को काफी ज्यादा पसंद आई और फिल्म को पब्लिक और क्रिटिक्स ने लगभग 3.5 स्टार रिव्यू दिया, जिस वजह से velle फिल्म के कलेक्शन में ठीक ठाक पकड़ देखने को मिली और काफी कम बजट की बनाई जाने की वजह से इस फिल्म ने अपने पहले दिन दो करोड़ बाईस लाख रुपए से भी ज्यादा की ओपनिंग की। वहीं यह फिल्म अपने पहले हफ्ते ही अपने दस करोड़ रुपए के बजट को रिकवर करने में कामयाब रही। वो फिल्म ने अपने पहले हफ्ते दस करोड़ उनासी लाख रुपए कमाए। लेकिन अगर फिल्म के अभी तक के टोटल कलेक्शन की बात करें तो इस फिल्म को अभी तक box office पर रिलीज हुए तेईस दिन हो चुके हैं और रिपोर्ट के मुताबिक इस फिल्म का तेईस दिनों का total Indian box office collection तेरह करोड़ एक लाख रुपए के आसपास रहा, जिस वजह से यह फिल्म अपने बजट को रिकवर कर box office पर हिट साबित हुई। लेकिन अब बात कर लेते हैं बॉलीवुड की सबसे बड़ी film Spider Man No Way Home के बारे में। आपको बता दें Spider Man No Way Home film का बजट लगभग 200 मिलियन डॉलर से ज्यादा था। वहीं इस फिल्म को इंडियन box office पर पब्लिक और क्रिटिक्स ने काफी ज्यादा पसंद किया और लगभग पांच में से पांच स्टार रिव्यू दिया, जिस वजह से फिल्म के कलेक्शन में काफी अच्छी पकड़ देखने को मिली। वो फिल्म ने अपने पहले दिन बत्तीस करोड़ उनसठ लाख रुपए से भी ज्यादा की ओपनिंग की। लेकिन वहीं फिल्म के पहले हफ्ते के कलेक्शन में भी काफी ज्यादा ग्रोथ देखने को मिली। वो फिल्म ने अपने पहले हफ्ते एक सौ चालीस करोड़ रुपए का जबरदस्त आंकड़ा पार करते हुए एक सौ चालीस करोड़ सत्तावन लाख रुपए कमाए। लेकिन अगर फिल्म के अभी तक के टोटल कलेक्शन की बात करें तो रिपोर्ट्स के मुताबिक Spider Man No Way Home film को अभी तक box office पर रिलीज हुए सत्रह दिन हो चुके हैं। वो फिल्म आज अपने सत्रहवें दिन काफी अच्छी पकड़ बनाते हुए तीन करोड़ चार लाख रुपए के आसपास कमाई कर रही, जिससे इस फिल्म का सत्रह दिनों का टोटल box office collection एक सौ बानवे करोड़ तिरालीस लाख रुपए से ज्यादा रहेगा। और अगर इस फिल्म से अल्लू अर्जुन की फिल्म पुष्पा का कंपेयर करें तो पुष्पा फिल्म में आपको अल्लू अर्जुन के साथ रश्मिका मंदाना लीड रोल में दिखाई दी थी। वहीं इस फिल्म का बजट था एक सौ पच्चीस करोड़ रुपए। लेकिन साउथ की सबसे बड़ी फिल्म होने की वजह से इस फिल्म को पब्लिक और क्रिटिक्स ने काफी ज्यादा पसंद किया और अल्लू अर्जुन की पहली पैन इंडिया फिल्म होने की वजह से अल्लू अर्जुन के फैंस ने इस फिल्म को 4.5 स्टार रिव्यू दिया, जिस वजह से फिल्म का वर्ड ऑफ माउथ काफी अच्छा रहा। वो फिल्म ने अपने पहले दिन इंडियन box office पर बावन करोड़ पचास लाख रुपए से भी ज्यादा की ग्रोस कमाई की। इसी के साथ यह फिल्म अपने पहले दिन वर्ल्ड वाइड box office पर सत्तर करोड़ रुपए का धमाकेदार आंकड़ा पार करते हुए इकहत्तर करोड़ रुपए का जबरदस्त कलेक्शन किया। लेकिन अगर फिल्म के पहले हफ्ते और अभी तक के टोटल कलेक्शन की बात करें तो पुष्पा फिल्म भी अपने पहले हफ्ते box office पर काफी बड़ा धमाका करने में कामयाब रही। वो फिल्म ने अपने पहले हफ्ते दो सौ करोड़ रुपए का धमाकेदार कलेक्शन किया। वहीं अगर फिल्म के अभी तक के टोटल कलेक्शन की बात करें तो पुष्पा फिल्म को अभी तक इंडियन box office पर रिलीज हुए लगभग सोलह दिन से ज्यादा हो चुके हैं और रिपोर्ट के मुताबिक पुष्पा फिल्म अपने सोलहवें दिन यानी आज वर्ल्ड वाइड box office पर तीन करोड़ पिचासी लाख रुपए के आसपास कमाई कर रही, जिससे इस फिल्म का सोलह दिनों का total world wide box office collection तीन सौ नौ करोड़ इकसठ लाख रुपए से ज्यादा रहेगा। और यह फिल्म अल्लू अर्जुन की पहली इन इंडिया फिल्म होने के बावजूद ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हो जाएगी। इसी के साथ अब बात कर लेते हैं ranveer singh और deepika padukon की फिल्म 83 के बारे में। आपको बता दें 83 फिल्म में आपको और भी कई मल्टी स्टार कास्ट नजर आए थे। वहीं इस फिल्म का बजट था एक सौ पच्चीस करोड़ रुपए। लेकिन इस फिल्म को भी पब्लिक और क्रिटिक्स ने काफी ज्यादा पसंद किया और काफी अच्छी स्क्रीन पर रिलीज होने की वजह से फिल्म को पब्लिक ने फोर स्टार रिव्यू दिया, जिस वजह से माना जा रहा था यह फिल्म box office पर काफी बड़ा धमाका करेगी। और आखिरकार फिल्म अपने पहले दिन इंडियन box office पर काफी बड़ी ओपनिंग करने में कामयाब रही। वो फिल्म ने अपने पहले दिन बारह करोड़ चौसठ लाख रुपए से भी ज्यादा की ओपनिंग की। वहीं अगर फिल्म के पहले हफ्ते और अभी तक के टोटल कलेक्शन की बात करें तो यह फिल्म अपने पहले हफ्ते अपने बजट से लगभग साठ परसेंट की रिकवरी करने में कामयाब रही। वो फिल्म ने अपने पहले हफ्ते इकहत्तर करोड़ तिरासी लाख रुपए कमाए। लेकिन अगर फिल्म के अभी तक के टोटल कलेक्शन की बात करें तो इस फिल्म को अभी तक नौ दिन हो चुके हैं और रिपोर्ट्स के मुताबिक 83 फिल्म अपने नौवे दिन यानी आज box office पर पांच करोड़ दस लाख रुपए के आसपास कमाई कर रही, जिससे इस फिल्म का अभी तक का total Indian box office collection इक्यासी करोड़ बानवे लाख रुपए से ज्यादा रहेगा। वहीं अगर इस फिल्म से akshay kumar, dhanush और sara ali khan की फिल्म अतरंगी रे का कंपेयर करें तो अतरंगी रे फिल्म का बजट पैंतीस करोड़ रुपए से ज्यादा है। वहीं काफी ज्यादा यूनिक स्टोरी होने की वजह से यह फिल्म पब्लिक को काफी ज्यादा पसंद आई। वो पब्लिक ने इस फिल्म को फोर स्टार रिव्यू दिया, जिस वजह से फिल्म के वर्ड ऑफ माउथ में काफी जबरदस्त ग्रोथ देखने को मिली। और यह फिल्म अपने पहले दिन ओटीटी प्लेटफॉर्म पर सोलह करोड़ दस लाख रुपए से भी ज्यादा की ओपनिंग करने में कामयाब रही। अगर फिल्म के पहले हफ्ते और अभी तक के टोटल कलेक्शन की बात करें तो इस फिल्म का भी पहले हफ्ते का कलेक्शन ठीक ठाक रहा और फिल्म ने अपने पहले हफ्ते अपने बजट से लगभग तीन गुना ज्यादा कमाई करते हुए तिरानवे करोड़ चौरानवे लाख रुपए कमाए। लेकिन फिल्म को अभी तक ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज हुए काफी दिन हो चुके हैं और रिपोर्ट के मुताबिक अतरंगी रे फिल्म आज ओटीटी प्लेटफॉर्म पर काफी अच्छी पकड़ बनाते हुए छह करोड़ बाईस लाख रुपए के आसपास कमाई कर रही, जिससे इस फिल्म का अभी तक का टोटल ओटीटी कलेक्शन एक सौ सात करोड़ तीस लाख रुपए से ज्यादा रहेगा। तो दोस्तों आज के कलेक्शन के मामले में तो फिर से akshay kumar की फिल्म अतरंगी रे मारेगी बाजी, जिस वजह से akshay kumar बनेंगे इंडिया के सबसे बड़े सुपरस्टार। लेकिन लाइफ टाइम कलेक्शन के मामले में साउथ के सुपरस्टार सूर्या की फिल्म jay bheem और अल्लू अर्जुन की फिल्म पुष्पा का कलेक्शन रहेगा ज्यादा, जिस वजह से सूर्या बनेंगे jay bheem फिल्म से सबसे बड़े इंडिया के किंग और अल्लू अर्जुन बनेंगे पुष्पा फिल्म से सबसे बड़े सुपरस्टार। लेकिन अगर आपने इन सभी फिल्मों को देखा है तो आपको इन सभी फिल्मों में से कौन सी फिल्म सबसे ज्यादा पसंद आई और आप इन सभी फिल्मों में से कौन सी फिल्म को कहोगे सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर और सबसे बड़ी फ्लॉप? अल्लू अर्जुन की फिल्म पुष्पा को साउथ के सुपरस्टार सूर्या की फिल्म jay bheem को सलमान खान की फिल्म antim को akshay kumar की फिल्म अतरंगी रे को ranveer singh की फिल्म 83 को या फिर करण देओल की फिल्म velle को आपकी राय हमें नीचे कमेंट कर जरूर बताएं। और हमारे वीडियो पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक करें। जाते जाते आपके और हमारे चैनल Collection Tag को भी सब्सक्राइब कर बेल आइकॉन प्रेस कर दें।